साथियों, नए साल में कर्मचारियों को तोहफा। विधानसभा चुनाव के मद्देनजर तीन परसेंट महँगाई भत्ता बढ़ाया। समय पर होंगे पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव। सरकार ने रखा चुनाव आयोग के सामने बड़ा प्लान। इस प्रकार की लेटेस्ट और पूरी खबर के लिए इस वीडियो में आप अंत तक बने रहें। आइए देखते हैं पूरी खबर को विस्तार से कि कौन से राज्य में महँगाई भत्ता बढ़ाया गया। कर्मचारियों के लिए खुश खबर निकल के आई है कि तीन प्रतिशत महँगाई भत्ता बढ़ाया जाएगा और जनवरी में बढ़कर आएगी आपकी सैलरी। तीन प्रतिशत और महँगाई भत्ता बढ़ाने से यह महँगाई भत्ता हो जाएगा इकतीस फ़ीसदी, जो कि जुलाई 2021 से देय होगा। इस और बड़ी खबर, उत्तराखंड कर्मचारियों पेंशनरों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। यहाँ पर अगले साल 2022 में विधानसभा चुनाव होना है। उत्तराखंड की पुष्कर धामी सरकार ने कर्मचारियों को नए साल से पहले बड़ा तोहफा दिया है। सरकार ने कर्मचारियों को महँगा भत्ता तीन प्रतिशत और बढ़ाकर केंद्र के समान इकतीस प्रतिशत कर दिया है। इससे ढाई लाख कर्मचारियों और करीबन पचास हज़ार पेंशनरों को बढ़े हुए डीए का लाभ मिलेगा। इकतीस प्रतिशत डीए डीआर के बाद कर्मचारियों की सैलरी में एक बड़ा उछाल देखने को मिल सकता है।
दोस्तों, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए। आपका लाइक करना और सब्सक्राइब करना ही हमारी मेहनत का फल है।
दरअसल हाल ही में मुख्यमंत्री पुष्कर धामी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए तीन प्रतिशत अतिरिक्त महँगाई भत्ता डीए को मंजूरी मिल गई है। वर्तमान में राज्य कर्मचारियों को अट्ठाईस फ़ीसदी महँगाई भत्ता मिल रहा है। वहीं तीन प्रतिशत और बढ़ोतरी से महँगाई भत्ता इकतीस फ़ीसदी हो जाएगा, जो जुलाई 2021 से देय होगा। इस फैसले के बाद ढाई लाख कर्मचारियों व पचास हज़ार पेंशनरों को लाभ मिलेगा। संभावना जताई जा रही है कि कर्मचारियों को इसका लाभ जनवरी 2022 की सैलरी में दिया जा सकता है। को बता दें कि केंद्र की मोदी सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों और पेंशनरों को डीएडीआर को 28 फ़ीसदी से बढ़ाकर इकतीस प्रतिशत कर दिया गया है, जिसका लाभ एक करोड़ कर्मचारियों को मिल रहा है। वहीं अन्य राज्यों में भी बढ़ोतरी की गई है। ऐसे में आगामी चुनाव को देखते हुए उत्तराखंड की पुष्कर धामी सरकार ने भी नए साल से पहले राज्य के कर्मचारियों को सौगात दी। अगले साल उत्तराखंड में विधानसभा चुनाव होना है। ऐसे में मुख्यमंत्री पुष्कर धामी का यह दाव मास्टर स्ट्रोक माना जा रहा है। समय पर होंगे पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव। सरकार ने चुनाव आयोग के सामने रखा ये प्लान। आइए देख लेते हैं पूरी खबर को। चुनाव आयोग के साथ हुई बैठक में स्वास्थ्य सचिव यूपी, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर, ये वो राज्य हैं जहाँ 2022 में पाँचों राज्यों में विधानसभा चुनाव होना है। इसके मद्देनजर ये वाली बैठक हुई, जिसमें ओमिक्रॉन केस के साथ वहाँ होने वाले टीकाकरण की जानकारी भी दी गई। स्वास्थ्य सचिव ने चुनाव आयोग को आश्वासन दिया कि जिन राज्यों में कोविड वैक्सीनेशन की रफ्तार थोड़ी कम है, वहाँ इसे बढ़ाया जाएगा और ओमिक्रॉन को रोकने के लिए सभी ज़रूर कदम उठाए जाएँगे। देश के पाँच राज्यों में अगले साल होने वाला विधानसभा विधानसभा चुनाव को लेकर अब जनवरी में फैसला होगा। चुनाव आयोग इलेक्शन कमीशन जनवरी 2022 में एक बार फिर स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों के साथ बैठक करेगा, जिसके बाद ही ये तय हो सकेगा कि चुनाव इलेक्शन कराया जाए या फिर उन्हें कुछ दिनों के लिए स्थगित कर दिया जाए। चुनाव आयोग के साथ हुई बैठक के बाद अब स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण की ओर से जानकारी दी गई कि जिन राज्यों में चुनाव होने ही उनमें ओमिक्रॉन के केस काफ़ी कम ही। ऐसे में हम कह सकते हैं कि चुनाव समय पर ही होंगे। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के मुताबिक चुनाव आयोग के साथ हुई बैठक में स्वास्थ्य सचिव ने यूपी, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर में ओमिक्रॉन केस के साथ वहां होने वाले टीकाकरण की भी जानकारी दी। स्वास्थ्य सचिव ने चुनाव आयोग को आश्वासन दिया कि जिन राज्यों में कोविड वैक्सीन की रफ्तार थोड़ी कम है वहां पर इसे बढ़ाया जाएगा और ओमिक्रॉन को रोकने के लिए सभी जरूरी कदम उठाए जाएंगे। बता दें कि स्वास्थ्य सचिव की सभी बातें सुनने के बाद चुनाव आयोग ने उनकी टीम को विस्तृत रिपोर्ट के साथ जनवरी के पहले सप्ताह में आने को कहा है। विशेष सूत्रों के मुताबिक 28 दिसंबर यानी आज से तीन दिवसीय दौरे पर भारत निर्वाचन आयोग की टीमें उत्तर प्रदेश पहुंच रही है। यहाँ पुलिस के आला अफसरों और सभी 75 जिलाधिकारियों से मीटिंग की जाएगी। भारत निर्वाचन आयोग इसी मीटिंग के जरिए चुनाव संबंधी फीडबैक लेगा और इसी फीडबैक के आधार पर मुमकिन है कि चुनाव कराए जाने को लेकर कोई निर्णय किया जा सकता है। इसी बीच केंद्र की ओर से कहा गया है कि जिन पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं वहां पर कोरोना की जांच की टेस्ट और बढ़ाया जाए। इसके साथ ही जिन राज्यों में वैक्सीनेशन की रफ्तार कम है वहां पर टीकाकरण को बढ़ाने के साथ ही कोविड उपयुक्त व्यवहार को सख्ती से पालन कराया जाए। यह भी बता दें कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने हाल ही में चुनाव आयोग और पीएमओ से ओमिक्रॉन के खतरे को देखते हुए यूपी में चुनाव स्थगित करने का अनुरोध किया था। चुनाव ने भूषण आयोग भूषण ने चुनाव आयोग को जानकारी दी कि उत्तराखंड और गोवा में सौ प्रतिशत लोगों को कोविड की टीके पहली खुराक लगाई जा चुकी है। उन्होंने कहा कि यूपी में यह करीब 85 फीसदी, पंजाब में 79 फीसदी और मणिपुर में 70 फीसदी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से दी गई इस रिपोर्ट को देखने के बाद चुनाव आयोग ने अनुरोध किया कि कवरेज को 100 परसेंट या जितना संभव हो सके उतना अधिक ले जाया जाए। उत्तराखंड और गोवा में 80 प्रतिशत लोगों को वैक्सीन की दूसरी डोज लगा दी जा चुकी है, लेकिन यूपी, पंजाब और मणिपुर इस मामले में अभी बहुत पीछे हैं। चुनाव आयोग ने स्वास्थ्य सचिव को यह सुनिश्चित करने के लिए कहा कि जिन लोगों ने अपनी पहली खुराक के तीन महीने पूरे कर लिए हैं उनकी पहचान की जाए और बिना किसी देरी के दूसरी डोज लगा दी जाए।
दोस्तों, वीडियो के इस टॉपिक पर अपने विचार व्यक्त करना ना भूलें। जाते जाते इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए व पास वाले बेल पर प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। इस चैनल के अगर अदर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आपके सामने चल रहे हैं, उनको देखिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए। Thank you.